नमस्कार, आप देख रहे हैं News4Nation और मैं हूं प्रियदर्शन। Bihar भाजपा में इन दिनों घमासान मचा हुआ है और स्थिति है कि विधायक ही एक दूसरे के खिलाफ मामला दर्ज करा रहे हैं। यानी कि भारतीय जनता पार्टी के एक दो ऐसे विधायक हैं जिनके बीच एक दूसरे की छवि खराब करने का आरोप लगा है। अब दोनों इस मामले में थाने पहुंच गए हैं। यह कोई पहला मामला नहीं है जब भाजपा में ऐसा ऐसी स्थिति देखने को मिली है। पिछले दिनों ही बक्सर में भी बक्सर के जो सांसद अश्विनी चौबे हैं उनके खिलाफ भी भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ताओं ने मोर्चा खोल रखा है और वहां भी भाजपा ने अपने वैसे उदंड कार्यकर्ताओं को नोटिस जारी कर करके उनसे स्पष्टीकरण मांगा है। तो अब वह मामला ठंडा भी नहीं पड़ा था कि अब नया मामला दो विधायकों के ही आपस में भिड़ने का सामने आ गया है। दरअसल यह पूरा मामला भारतीय जनता पार्टी के दरभंगा से जुड़ा हुआ है। यहाँ भाजपा के दो विधायकों के बीच ठन गई है। मामला इतना गंभीर हो चला है कि एक पक्ष ने दूसरे के खिलाफ पुलिस में मामला दर्ज करा दिया है। दोनों भाजपा विधायकों में एक दरभंगा के केवटी से विधायक murari mohan jha हैं तो दूसरे अलीनगर के विधायक mishrilal yadav हैं। दरअसल विधायक murari mohan jha ने अपनी ही पार्टी के दूसरे विधायक mishrilal yadav के बेटे धीरेन्द्र कुमार धीरज के खिलाफ उनकी छवि खराब करने का आरोप लगाया है। murari mohan jha का दावा है कि धीरेन्द्र ने उनके खिलाफ सोशल मीडिया पर आपत्तिजनक पोस्ट की है। एक ही दल के दो विधायकों के बीच उत्पन्न विवाद से अब प्रदेश के सियासी गलियारों में चर्चाओं का बाजार गर्म हो चला है। विभिन्न रिपोर्ट्स के मुताबिक अलीनगर के विधायक mishrilal yadav के बेटे धीरेन्द्र ने सोशल मीडिया पर एक पोस्ट की और उसमें उन्होंने विधायक मुरली मनोहर झा पर आरोप लगाया है कि वे शराब के धंधेबाजों को संरक्षण दे रहे हैं। इसके बाद murari mohan jha ने पुलिस में इसकी शिकायत दर्ज कराई है। तो अमित कुमार ने इसकी पुष्टि करते हुए कहा है कि विधायक murari mohan jha ने बहादुरपुर थाने में दिए गए अपने आवेदन में कहा है कि पिछले महीने 23 मई को धीरेन्द्र कुमार धीरज नामक युवक ने अपने सीसल, सोशल मीडिया आईडी से उनके विरुद्ध आपत्तिजनक पोस्ट की है। इस वजह से मेरे आत्मसम्मान, स्वाभिमान और सामाजिक पहचान को क्षति पहुंची है। उन्होंने कहा है कि सोशल मीडिया पर की गई मनगढ़ंत और बेबुनियाद बातों के खिलाफ कार्रवाई होनी चाहिए। इस मामले में अब बहादुरपुर के थाना प्रभारी मुकेश कुमार मंडल ने कहा है कि विधायक के आवेदन पर धीरेन्द्र कुमार धीरज के विरुद्ध प्राथमिकी दर्ज कर ली गई है और मामले की जांच आगे बढ़ा दी गई है। यानी कि दोनों विधायक, चाहे मुरली मनोहर झा हों या फिर mishrilal yadav हों, इन दोनों ने एक दूसरे के खिलाफ मोर्चा खोल रखा है। एक और जहां mishrilal yadav के बेटे धीरेन्द्र जो हैं वह सोशल मीडिया के माध्यम से विधायक को निशाने पे ले रहे हैं, तो दूसरी ओर उनके खिलाफ अब खुद ये खुद उनके खिलाफ पुलिस में पहुंच गए हैं। देखना महत्वपूर्ण होगा कि अब दोनों जो भाजपा विधायक हैं, दोनों का एक दूसरे के खिलाफ जो आरोप प्रत्यारोप का सिलसिला चला है, इसे रोकने में भाजपा किस प्रकार से कदम उठाती है, क्योंकि दोनों ही विधायक हैं, एक के बेटे पर आरोप लगा है तो दूसरे विधायक खुद को बता रहे हैं कि उनके लिए आप तो शराब के धंधेबाजों को संरक्षण देने का आरोप लगा है। तो जब भाजपा के विधायक ही एक दूसरे के खिलाफ ऐसे आरोप लगा रहे हैं तो इससे विरोधियों को भाजपा पर हमलावर होने का बढ़िया मौका मिल गया है। ऐसे में भारतीय जनता पार्टी अब अपने इन दोनों विधायकों पर क्या कार्रवाई करती है, क्योंकि आगे आने वाले दिनों में भाजपा को इसका बड़ा नुकसान उस पूरे इलाके में हो सकता है, यानी कि चाहे दरभंगा का केवटी हो या अलीनगर हो। इससे भारतीय जनता पार्टी को डर है कि वहां हमारी छवि को नुकसान पहुंचेगा और इससे अंततोगत्वा पार्टी को नुकसान होगा। देखना महत्वपूर्ण होगा कि अपने दोनों विधायकों के खिलाफ अब भाजपा क्या कार्रवाई करती है। और अभी बक्सर में पार्टी विरोधी गतिविधियों में जो ये मामले उजागर हुए थे वह मामला ठंडा भी नहीं पड़ा था कि अब नया विवाद यह दरभंगा में शुरू हुआ है, जहां दो दो भारतीय जनता पार्टी के विधायक एक दूसरे के खिलाफ भिड़ गए हैं।